वुहान का केस से बड़ा कोई सरप्राइज हो नहीं सकता वैभव कि हर एक मुल्क, मालदीव तक, जो कि बहुत छोटा मुल्क है जिसके पास कुछ नहीं है सिर्फ छोड़ के टूरिज्म, मालदीव तक ने अपने बंदे निकाल दिए। ये एक महीने से प्रॉमिस कर रहे हैं कि हम कुछ करेंगे, सोचेंगे सोचेंगे, इन्होंने कभी कुछ नहीं करा और इन्होंने चाइना को बलि चढ़ा दिया अपने स्टूडेंट्स की, चाइना को बुरा ना लगे, ये अपने लोगों को फिर उन्होंने सरप्राइज दिया। ये देंगे इंडिया को सरप्राइज। नवाज शरीफ के टाइम पे दो या तीन होते थे पोलियो के केसेस। हैंडसम माशाल्लाह इतना हैंडसम है कि डेढ़ सौ केसेस हो गए उसके पोलियो के। He is not been able to control polio, he is not able to control food, he is not able to control his army, he is able to control nothing. ये अपनी कौम को खुद को सरप्राइज दे रहे हैं, उनकी कौम कह रही है कि भाई इंडिया को सरप्राइज दो। तो वी आर वेटिंग, हम तो इंतजार कर रहे हैं कि कब पाकिस्तानी आए और हमें सरप्राइज दें, लेकिन अब वो देंगे नहीं वैभव, मुझे नहीं लगता। हमें फिर से एक रिमाइंडर भेजना पड़ेगा और कोई मेकअप वेकअप का आइटम भेजना पड़ेगा, दर्जी भेजना पड़ेगा वहां पर नाप लेने के लिए, खासतौर से बाजवा साहब का। Imran Khan से तो मुझे वैसे भी कोई उम्मीद नहीं है। जो इन्होंने वादा करा था 370 35 ए के हटने के बाद कि हम भारत पर अटैक करेंगे और Kashmir में चढ़ दौड़ेंगे, जब तक ये Kashmir में नहीं चढ़ दौड़ते तब तक मैं अलग अलग ब्यूटी के आइटम इनको भेजता रहूंगा। अरे सरप्राइज तुम लोग हो चुके हो भाई, तुम्हारे चीफ को एक्सटेंशन मिल गया, इकोनॉमी तुम्हारी डूब गई, एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में तुम हो, डिप्लोमेटिकली तुम्हें जूते पड़ चुके हैं क्योंकि सऊदी अरेबिया, मलेशिया कोई तुम्हारी अब बात मानने को राजी नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ने तुम्हें थूक दिया तुम्हारे बाहर। तो वैभव, आज का वीडियो रिमाइंडर है एक, पांच अगस्त को जब 370 हटा और 35 से हटा तो पाकिस्तान आग बबूला हो गया और तब से पाकिस्तान कह रहा है we'll give you a surprise, we'll give you a surprise. वो आदत है, वो Asif Ghafoor साहब ने शुरू करी थी तो पाकिस्तानी बड़े एक्साइट हो गए कि क्या सरप्राइज मिलेगा। तो भाई उन्होंने कोई सरप्राइज नहीं दिया। तो बीच में हमने उनके लिए चूड़ियां भेजी थी Imran Khan और बाजवा के लिए, तो लोग काफी गुस्सा हो गए थे कि साहब आप पाकिस्तानी वैसे गुस्सा हो गए कि आप हमारे आर्मी चीफ के कैसे चूड़ियां भेज सकते हैं। Imran Khan के लिए किसी ने ऑब्जेक्ट नहीं करा क्या वो तो ठीक है, आप हमारे आर्मी चीफ के लिए कैसे चूड़ियां भेज सकते हैं। इंडियंस ने बोला <clears throat> क्योंकि ज्यादा पढ़े लिखे हैं हिंदुस्तानी, तो हिंदुस्तानी कहने लगे कि you know don't be a misogynist, you know this is this is not correct. तो ये मैं नहीं बोल रहा, these are not my comments, I hope we can show the photograph. वो पाकिस्तानी जो लेडी हैं, एक खवातीन है पाकिस्तानी, वो अपने फौजियों को चूड़ियां दे रहे, तो वही चीज हमने रिपीट करी है और हमने अपनी तरफ से कुछ नहीं बोला। भाई जो आवाम ने समझा अपने फौजी को दे दिया। हिंदुस्तान में क्या रस्म है? हिंदुस्तान में रस्म है कि जब औरतें फौजियों को देखती हैं तो राखी बांधती हैं, रस्म है। पाकिस्तान में रस्म है कि जब वो औरतें फौजियों को देखती हैं तो उनको चूड़ी दे देती हैं। अब this is Pakistani culture, I I should not comment on it. और वैभव, वो जो हमने चूड़ियां भेजी थी वो क्यों भेजी थी? कि इनकी गैरत जागे, जीएचक्यू रावलपिंडी की गैरत जागे, कमर जावेद बाजवा साहब की गैरत जागे और ये हमला कर दें Kashmir पे। मर्द मोमिन मर्द हक है ना, अमीरुल मोमिनीन और जिहाद और मुजाहिदीन और पता नहीं क्या क्या जितने भी और शायर थे, हाली और मीर तकी मीर और सबके नाम उन्होंने गालिब से सबके नाम इन्होंने जोड़ दिए जो भी है कॉमेडियंस। तो अब इन्होंने क्या करा पाकिस्तानी कॉमेडियंस ने कि दे हैव सेड दैट कि भैया हम आपको अटैक कर देंगे, वील गिव अ सरप्राइज। अच्छा, हम चाहते थे ये सरप्राइज करें, ये चाहते थे हम अटैक करें, इनकी गैरत जगह, इनकी गैरत सो चुकी है, मर चुकी है मुझे लगता है। तो एक और गैरत जगाने के लिए आज करंट देने की जरूरत है वैभव। तो ये वीडियो आज पाकिस्तानी आर्मी चीफ को करंट देने के लिए है, क्योंकि देखिए वैसे भी Imran Khan के बारे में the lesser said the better. चूड़ियों से उनको फर्क नहीं पड़ा, लिपस्टिक और काजल का एक सेट हम भिजवा रहे हैं और हम तीन चार हफ्ते वेट करेंगे। अगर लिपस्टिक काजल से फिर इनकी गैरत नहीं जागी और फिर उन्होंने अटैक नहीं करा, फिर हम यहां से टेलर भेजेंगे वैभव, एक टेलर भेजेंगे जो फिर नाप लेगा प्रॉपर, और जो नाप लेगा वो मैं कह नहीं सकता वीडियो पे, वो नाप वाप लेगा, फिर उनको जो मुजरे करना है मीनारे पाकिस्तान के नीचे वो करें, क्योंकि इसी लड़ वैभव ये लड़ नहीं सकते, इनमें हवा जा चुकी है। ये कहते हैं हिंदुस्तानियों को सरप्राइज देंगे, और अरे सरप्राइज तुम लोग हो चुके हो भाई, तुम्हारे चीफ को एक्सटेंशन मिल गया, इकोनॉमी तुम्हारी डूब गई, एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में तुम हो, डिप्लोमेटिकली तुम्हें जूते पड़ चुके हैं क्योंकि सऊदी अरेबिया, मलेशिया कोई तुम्हारी अब बात मानने को राजी नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ने तुम्हें थूक दिया तुम्हारे बाहर, ग्रे लिस्ट में तुम हो ही एफएटीएफ की, वो जैसा मैंने बोला था, अगर तुम ब्लैक में नहीं जाओगे तो कम से कम बरी तो नहीं होगे, उससे ग्रे में तो रहोगे तुम। तो तुम तो ऑलरेडी सरप्राइज्ड कौम हो भाई, तुम चारों तरफ से सरप्राइज हो चुके हो। अच्छी खबर तुम्हारी है नहीं, एक अच्छी खबर थी तुम्हारी पिछले साल सत्ताईस फरवरी की, उसी को तुमने हाउस द टी शर्प, बस इससे ज्यादा तो तुमने कुछ करा नहीं है ना, तुम्हारा मुल्क कुछ कर सकता है। तो ये जो पाकिस्तानी कहते हैं ना कि भाई हम आपको सरप्राइज देंगे, सरप्राइज देंगे, क्या सरप्राइज है? ठीक है, बाहर से दो सौ मिलियन डॉलर आने थे, नहीं आए, लाखों लोग फिर बेरोजगार हो गए इनके, राइट, नब्बे लाख तकरीबन लोग इनके बेरोजगार हो गए। जो डैम के लिए उन्होंने फंड इकट्ठा करा था वो फंड गायब हो गया, डैम अभी तक इनका नहीं बना। तो इनका अभी तक वैभव दस और चीजें जो मैं बता सकता हूं, इनका कुछ नहीं हुआ, क्योंकि इनका जो नया पाकिस्तान बनाने वाला जो इनका आर्किटेक्ट है वो इनका सात बजे के बाद नशा करके, कोकेन करके वो फारिग हो जाता है। अच्छा, जब मैंने पहली बार ये बोला था तो पाकिस्तानी बड़े गुस्से, साहब आप कैसे बोल सकते हैं, दे वेरी एंग्री, उनको बड़ा दिल में लग गई ना कि हमारे हैंडसम को तुमने ऐसा कैसे बोल दिया भाई कि वो नशा करता है। अब नबील गबोल इनका पॉलिटिशियन है, वो कामरान शाहिद की शो में उसने कहा था परसों नरसों, कामरान शाहिद की शो में, तो he said the same thing in Kamran Shahid show. उसने छह बजे का टाइम दिया, मैंने सात बजे बोला था, तो वो थोड़ा सा एक घंटे का, वो आधे घंटे का टाइम डिफरेंस है, और आधे घंटे के लिए मैं माफी मांग लेता हूं, चलो छह बजे के बाद। नबील गबोल जो कि एक प्रोमिनेंट पाकिस्तानी पॉलिटिशियन है, वो ये कहते हैं साहब ये छह बजे के बाद सारे स्टेटमेंट ये छह बजे के बाद देते हैं। उन्होंने चैलेंज करा है एक खुली शो में, एंड uh, कामरान साहब is not a small name, is a very famous person, बड़ा नाम है मीडिया में। कामरान साहब की शो में उन्होंने बोला है साहब कि मैं चैलेंज करता हूं, आप दिखाइए इनका कोई डिसीजन छह बजे के पहले का, सारे शाम के छह बजे के बाद के हैं। क्या करता है Imran Khan छह बजे?
छह बजे के बाद वो गाजी भी बन जाता है, मुजाहिद भी बन जाता है, अटैक भी कर देता है, न्यूक्लियर वॉर के बारे में बात करता है, Kashmir की आज़ादी भी दिलवा देता है छह बजे के बाद। तो ये तो पाकि, तो पाकिस्तान जब जब हमें कहता है कि हम सरप्राइज करेंगे, तो भाई तुम्हें सरप्राइज करने वाला तुम्हारा चीफ और तुम्हारा प्रधानमंत्री, हुज योर वजीर आजम, वो तुम्हें रोज सरप्राइज कर रहे हैं। तुम जलील होते जा रहे हो, हर प्लेटफॉर्म पर जलील हो रहे हो। अभी देखिए, बड़ी उम्मीदों के साथ इन्होंने बोला कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन एक स्पेशल सेशन करे Kashmir में। उन्होंने मना कर दिया, कह रहा है सुनो तुम फारिग हो, हम लोग फारिग लोग, हमारे पास एक्चुअल काम वाम है यहाँ पे। वो तेल पैसे वाले लोग हैं, they don't, Pakistan is like a poor cousin. कभी हमारे घरों में भी होता है ना, गांव से कोई रिश्तेदार आता है जो बहुत ही बेचारा गरीब होता है, तो पीपल टॉलरेट बिकॉज रिश्तेदारी में, लेकिन जनरली हो जाता है, इट इज़ अनफॉर्चुनेट, बट ये है कि you don't tolerate because people generally look forward to कि भाई अमेरिका वाला कज़न आएगा हमारे लिए कुछ लेकर आएगा। तो पाकिस्तान का यही है, पाकिस्तान इज दैट, वो पेंडू कहते हैं ना, पेंडू, Pakistan is that पेंडू cousin who is coming from deep inside the village of Gujranwala के भी आके जो विलेज है वहां से आ रहा है बेचारा अपनी पोटली वोटली लेके अपना रोटी और प्याज बांध के खाने। तो nobody gives them any respect. वो हर चीज़ में जलील होते हैं, हर चीज़ में ये बस इनको। अब ये बड़ा खुश खुशियां मना रहे थे कि साहब यूएन का चीफ पाकिस्तान आ गया, दे वर सेलिब्रेटिंग कि यूएन के चीफ ने। अब यूएन के चीफ का जो गन्ना है वो कई बार मशीन में डालेंगे कितना जूस निकले, गन्ने वाला होता है ना बार बार फोल्ड करके गन्ने को डालता रहता है कि जूस निकल जाए। ये बड़े खुश हैं सब पाकिस्तानी, कह रहे हैं कि साहब वो यूएन का चीफ आ गया। तो मैंने उसको बोला, मैंने बोला भाई देख, हमारे यहाँ हर दूसरे हफ्ते कोई ना कोई हेड ऑफ स्टेट आता है, हम तो कभी मेंशन नहीं करते। तुम्हारे लिए स्पेशल ओकेजन इसलिए तुम्हारे यहाँ कभी कोई नहीं आता। तुम्हारे यहाँ बुढ़ों की क्रिकेट टीम आ जाती है, भैया तुम दिए जलाने लगते हो घी के यार, क्योंकि बड़ा ही आदमी आ गया, क्रिकेट टीम आ गई। यहाँ पे रोज पड़ी रहती है cricket team, head of state, rock star, musician, बाहर से फिल्म स्टार, कोई ना कोई आ रहा है, ग्लोबल सेलिब्रिटी आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। जो पेपरात्सी है, जो कवर करती है पेज थ्री वाले, वो कवर करते हैं, कहानी खत्म हो जाती है। तो ये बात है वैभव उनकी। ये जो पूरी पाकिस्तानी कौम जो है ना, कहती है सरप्राइज सरप्राइज। अच्छा खुद कैसे सरप्राइज हुए है ना? एक चीफ जस्टिस था जिसको बिलियंस ऑफ रुपीज इकट्ठा करे कि साहब डैम बनाएंगे डैम बनाएंगे। उसने क्या करा कि वैभव, उसने पूरा डैम का पैसा लिया, विदेशियों ने भी भेजा, तो पाकिस्तानी जो ओवरसीज पाकिस्तानी थे उन्होंने पैसा भेजा लोकल पाकिस्तानियों से, यहां से वहां से करके उन्होंने जुगाड़, और लिटरली, अच्छा गरीब मुल्क है, बिलियंस ऑफ रुपीज उन्होंने इकट्ठा करे कि डैम बनेगा। अब वो चीफ जस्टिस कहाँ है किसी को नहीं पता, जो रिटायर्ड या Supreme Court का उनका जज है वो कहाँ पे, नोबडी नोज। साकिब साकिब निसार साहब, वेरी गुड, साकिब निसार साहब गायब हैं, साकिब निसार पैसा लेकर गायब हो गए। ये पहला सरप्राइज पाकिस्तान, ये हमें सरप्राइज दे रहे हैं ना, ये हमें surprise, we will surprise you. तो भैया सरप्राइज सुन लो तुम्हारा, तुम्हारे बिलियंस ऑफ रुपीज लेके साकिब निसार गायब हो गया, तुम्हारा जज, ही इज आउट. नब्बे लाख पाकिस्तानी आपके अनएम्प्लॉयमेंट, जो पॉवर्टी लाइन है, पॉवर्टी लाइन के नीचे चले गए, जबकि पुअर इंडिया में भी है वैभव, लेकिन हर साल कई मिलियन लोग पॉवर्टी के ऊपर जाते हैं।
दो सौ इकहत्तर मिलियन तो सिर्फ
हाँ, दो, 271 मिलियन ना, हाँ वो लेटेस्ट फिगर्स थे। 271 मिलियन जो गरीब थे वो गरीबी रेखा के ऊपर, पॉवर्टी लाइन के ऊपर इंडिया में आ गए। पिछले साल के हमारे फिगर्स हैं। इनके 9 मिलियन यानी कि 90 लाख इनके नीचे गए हैं। ये हो सकता है कि ऊपर आने वाले कम हो ज्यादा हो, लेकिन नीचे नीचे ये मुझे समझ में नहीं आता, ये रिवर्स में चल रहा है। दूसरी चीज, इनकी जो ग्रोथ है अब वो डेढ़ परसेंट रह गई है। ये इनका तीसरा सरप्राइज है, राइट। अब इनका चौथा सरप्राइज, बाजवा ने एक्सटेंशन ले लिया, सबको भड़का के, सबको भड़काया बाजवा ने कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मौत आ जाएगी, खून की नदियां बहेंगी। और पाकिस्तानी डरपोक कौम, सब लोगों ने बोला हाँ हाँ बाजवा हमारा मसीहा, मसीहा ढूंढते हैं ना ये लोग, तो इन इंस्टीट्यूशंस तो काम करते नहीं है, मसीहा ढूंढते हैं ये लोग कि एक आदमी आएगा हमें बचा के ले जाएगा, जैसे सलाउद्दीन अयूबी टाइप का ना, घोड़े पे आएगा बचा के ले जाएगा। बाजवा ने चुपचाप एक्सटेंशन लिया, बाजवा चुप, सन्नाटे में बैठा है बाजवा, कोई खबर नहीं बाजवा की। Asif Ghafoor साहब ने दो ढाई साल सरकारी पैसे पे अपना पूरा एक पर्सनालिटी कल्ट बनाया पाकिस्तान में। तो he became a big hero among all the unemployed Pakistanis. वो अपना अब्बा हुजूर मानने लगे ना उनको कि Asif Ghafoor साहब आए हैं और ये कर देंगे ये कर देंगे। अब उनकी पोस्टिंग हो गई, उन लोगों ने भी इनको सरप्राइज दे दिया। और इनके कौन से सरप्राइज थे भाई कि Imran Khan साहब ने बोला था इकोनॉमी हमारी इतनी आला दर्जे की बनने वाली है साल भर के अंदर, नया पाकिस्तान के अंदर, कि बाहर से लोग आएंगे नौकरी ढूंढने के लिए पाकिस्तान, यानी कि पाकिस्तान एक आइडियल दुबई टाइप का बन जाएगा कि लोग बाहर से आएंगे नौकरियां करने के लिए। आलम यह है Imran Khan के राज में और बाजवा के राज में कि अब पाकिस्तानियों को बाहर नौकरी नहीं मिल रही, उनको वीजा नहीं मिल रहा बाहर जाने के लिए भाई। This is also fact. अच्छा, ये एक और सरप्राइज इंडिया, इनके सारे सरप्राइज उल्टे पड़ रहे हैं। इंडिया को सरप्राइज देने वाले थे कि साहब हवाई जहाज का रास्ता बंद कर दिया, ट्रेड बंद कर दी, भूखे मरेंगे हिंदुस्तानी। अब इनको हर चीज में डिस्काउंट चाहिए, इनको दवाइयों में डिस्काउंट चाहिए कि सही दवाइयों का कर दो। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ और जो इसेंशियल आइटम्स हैं उसके लिए बड़ी डिमांड चल रही है कि इंडिया से खोल दो भाई, इंडिया से हमें चाहिए चाहिए, उसके बिना नहीं होगा। टमाटर नहीं खा पा रहे, आटा नहीं खा पा रहे। अभी हाल फिलहाल में पाकिस्तानी मीडिया में रिपोर्ट आई थी एक इंसान की जो एक माजरत की चिट्ठी लिख के गया कि साहब मैं, मेरे बच्चे चार दिन से खाना नहीं खाए, भूखे मर रहा है मेरा परिवार, मैं चोर नहीं हूं, लेकिन मैं दुकान के अंदर घुस के सामान इसलिए ले गया क्योंकि जो मेरे पास पैसा पहले हुआ करता था वो पैसा नाकाफी है, today I can not feed my. ये इनके हालत है, ये हमें सरप्राइज दे रही है पाकिस्तानी। अब देखिए वुहान का केस ले लीजिए, वुहान का केस से बड़ा कोई सरप्राइज हो नहीं सकता वैभव कि हर एक मुल्क, मालदीव तक जो कि बहुत छोटा मुल्क है जिसके पास कुछ नहीं है सिर्फ छोड़ के टूरिज्म, मालदीव तक ने अपने बंदे निकाल दिए। ये एक महीने से प्रॉमिस कर रहे हैं कि हम कुछ करेंगे, सोचेंगे सोचेंगे, इन्होंने कभी कुछ नहीं करा और इन्होंने चाइना को बलि चढ़ा दिया अपने स्टूडेंट्स की, चाइना को बुरा ना लगे, ये अपने लोगों को फिर उन्होंने सरप्राइज दिया। ये देंगे इंडिया को सरप्राइज। और वैभव देखिए एक और सरप्राइज, नवाज शरीफ जब वजीर आजम थे पाकिस्तान के तो एक या दो या तीन केसेस मुश्किल से पोलियो के होते थे।
जो कि अफसोसनाक बात है क्योंकि पाकिस्तान सिर्फ ऐसा ही अलहदा मुल्क है दुनिया में जिसमें अभी पोलियो का केस है, और एक आता कोई अफ्रीका का मुल्क होगा गरीब मुल्क, वैसे पाकिस्तान ही है नोन कंट्री जिसमें पोलियो है। नवाज शरीफ के टाइम पे दो या तीन होते थे पोलियो के केसेस। हैंडसम माशाल्लाह इतना हैंडसम है कि डेढ़ सौ केसेस हो गए उसके पोलियो के। He is not been able to control polio, he is not able to control food, he is not able to control his army, he is able to control nothing. और सात बजे मैं कह रहा हूं, नबील गबोल साहब कह रहे हैं छह बजे, आप मोटा मोटी एवरेज लेके साढ़े छह बजे, साढ़े छह बजे के बाद Imran Khan फारिग है पूरा। तो वैभव अभी एक और सरप्राइज पाकिस्तानी कौम को मिल गया। कौम को सरप्राइज ये मिला कि बाजवा साहब का दिमाग और चेहरा इमरान का, Imran Khan का दिमाग तो वैसे ही काम नहीं करता, बाजवा साहब का दिमाग और Imran Khan साहब का चेहरा। बोला कि साहब देखिए सोशल मीडिया कंट्रोल रहेगा, कोई पाकिस्तानी अगर फौज के बारे में कुछ बोले या Imran Khan की हुकूमत के बारे में बोले तो फिर उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी। और जितनी भी सोशल मीडिया जैसे फेसबुक है या ट्विटर है या यूट्यूब है या कोई भी है, व्हाट्सएप है, एक्स वाई जेड, ये सारे के सारे अपना सर्वर्स रखेंगे पाकिस्तान में। और अगर विद इन फोर आवर्स इन्होंने कोई ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट या ट्वीट को नहीं हटाया तो पचास करोड़ का फाइन इनके ऊपर लग जाएगा। अब एक बात सोचिए, जो कंपनीज सऊदी अरेबिया के सामने नहीं झुकी, चाइना के सामने नहीं झुकी, चाइना के सामने नहीं झुकी, किसी और कंट्री के सामने नहीं झुकी, ये पाकिस्तान के सामने झुकेंगे ऐसा पाकिस्तान समझता है। भाई ये कंट्रीज कहेंगी कि हम हाथ जोड़ रहे हैं, हमें आपसे धंधा नहीं चाहिए, क्योंकि वैसे भी internet penetration in Pakistan is next to zero, है ही नहीं वो लोगों के पास, और जो थोड़े बहुत हैं वो आईएसपीआर के लिए प्रोपेगेंडा करते हैं और तो कुछ करते नहीं। तो ये एक बात बताइए, जो कंपनियां चाइना के सामने नहीं झुकी उनके सामने पाकिस्तान क्या बेचता है? Lipstick. It defies all logic to me. तो ये ये कंपनीज अब पाकिस्तान को सरप्राइज करेंगी, और अगर बंद कर दिया तो फिर वीवो वीवो में चाइनीज लेटर्स में वैसे ही अपने बच्चों को मैंड्रिन सिखा रहे हैं ना, ये मैंड्रिन सिखा रहे हैं, फिर ये इंग्लिश और उर्दू भूल जाएंगे, फिर ये मैंड्रिन में एक दूसरे को वो करेंगे, whatever Chinese social media platforms are. तो ये इन्होंने और सरप्राइज, तो आठ दस सरप्राइज तो हमने गिना दिए। अब ये हमें सरप्राइज देने की बात कर रहे हैं वैभव, जबकि हमें सरप्राइज देने से तो वो तब होगा ना जब इनको सरप्राइज देने से बाजवा और Imran Khan फ्री होंगे। वो फ्री नहीं और हो पा रहे भाई, वो कह रहे हैं इनको बॉलिंग कर रहे हैं तो हम ही बैटिंग कर रहे हैं, पाकिस्तानी कौम बॉलिंग कर रही है बैटिंग कर रहे हैं, ये अपनी कौम को खुद को सरप्राइज दे रहे हैं, उनकी कौम कह रही है कि भाई इंडिया को सरप्राइज दो। तो वी आर वेटिंग, हम तो इंतजार कर रहे हैं कि कब पाकिस्तानी आए और हमें सरप्राइज दें, लेकिन अब वो देंगे नहीं वैभव, मुझे नहीं लगता। हमें फिर से एक रिमाइंडर भेजना पड़ेगा और कोई मेकअप वेकअप का आइटम भेजना पड़ेगा, दर्जी भेजना पड़ेगा वहां पर नाप लेने के लिए, खासतौर से बाजवा साहब का। Imran Khan से तो मुझे वैसे भी कोई उम्मीद नहीं है। उसका रिसेंट कमेंट क्या है Imran Khan का कि मैं Pakistan Army से नहीं डरता क्योंकि मैं करप्ट नहीं हूं। अरे भाई तुम प्राइम मिनिस्टर हो और हम तो ये कहते हैं कि तुम सेलेक्टेड नहीं, तुम इलेक्टेड हो यार, तुम सेलेक्टेड नहीं तुम इलेक्टेड हो। हम खुद कह रहे हैं एज इंडियंस, हम कह रहे हैं कि तुम इलेक्टेड हो। तुम्हें यह क्या कहने की जरूरत है कि तुम्हें you know you are not afraid of Pakistani army because you are not corrupt. Corruption तुम्हारी कोर्ट डिसाइड करेगी, करप्शन तुम्हारी कोर्ट डिसाइड करेगी कि तुम्हारा आर्मी चीफ डिसाइड करेगा? और आखिरी बात, ये पाकिस्तानी जज, ये पाकिस्तानी जज भी फारिग हैं बड़े। पाकिस्तानी जज ने क्या बोला है प्रोटेस्टर्स को, जो उनके प्रोटेस्टर्स थे उनके बारे में हाल ही में कमेंट आया था ना पाकिस्तानी जज का कि साहब ये डोंट वरी, वी मतलब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन वैल्यू करता है और आप चिंता ना करें, ये पाकिस्तान है इंडिया नहीं है। मतलब इंडिया में जो मुंह खोलता है तो इंडिया वाले उसको मार देते हैं और ये पाकिस्तान है और बहुत ओपन माइंडेड जगह है, फिक्र मत करिए, ये जज ने बोला।
मंजूर पश्तीन कहाँ है?
हाँ तो नहीं, मंजूर पश्तीन तो अलग चीज है, वो तो चलो एक ठीक है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का एक, एक लीडर है मंजूर पश्तीन। इन्होंने अली वजीर को अंदर कर दिया, इन्होंने मोहसिन दावर को अंदर कर दिया, राइट, इन्होंने जुल्फ़िकार भुट्टो को मार दिया, इन्होंने बेनज़ीर भुट्टो को मार दिया, इन्होंने अकबर बुख्ती को मार दिया, उसका तो मर्डर ही कर दिया। खैर clear case of cold blooded murder Akbar Bugti, right. जो बलोचिस्तान में 25 या 30 हजार इन्होंने अफराद गायब कर दिए जिनको किसी को नहीं पता कहां पे है, राइट। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट वो मूवमेंट है विच इज जस्ट लाइक, जैसे बादशाह खान को बादशाह खान भी कहते थे, बादशाह खान जो फ्रंटियर गांधी था उसके पद चिन्हों पे, उसके जो दिखाए हुए रास्ते पे जो मूवमेंट है बिल्कुल पीसफुल मूवमेंट है, इन लोगों को गायब कर दिया। अब मंजूर पश्तीन को गायब कर दिया सब। तो ये लोग, ये जज कहता है कि पाक, ये पाकिस्तान है बड़ा, इंडिया नहीं है, मतलब हमें वो टॉन्ट करके कह रहा है। तो कहना जज साहब कहां से आपने आपने वकालत पढ़ी है कि नहीं पढ़ी, कि वही जाली सर्टिफिकेट जैसे आपके लेजिस्लेटर्स या सेनेटर्स बनाते हैं वैसे ही आपने जाली सर्टिफिकेट बना के आप जज बन गए हैं। कहां का अखबार पढ़ते हैं आप? नॉर्थ कोरिया का अखबार पढ़ते हैं? होश के नाखून लें जज साहब, आपसे उम्मीद न थी। We are very very disappointed with you. अब देखिए वैभव, ये जो जजेस हैं ना पाकिस्तान के, जो कहते हैं कि this is Pakistan not India, बड़ा स्टाइल है भाई जज साहब का, this is Pakistan not India. जज साहब से कोई ये पूछे कि आप ही के ब्रदर जजेस, जो बिरादर जज हैं आपके, उन्होंने बोला है कि ISI बेंचेस बनाती है आपके हाई कोर्ट में, वो ऑन रिकॉर्ड हैं, उनकी किताबें हैं, उनके टीवी में टीवी में उनके बयान हैं, ऑन रिकॉर्ड वीडियोस हैं उनके कि ISI बेंचेस बनाती हैं, तब तो इनकी हिम्मत नहीं हुई। नवाज शरीफ के लोगों ने जाकर Supreme Court की जजेस की पिटाई करी थी Supreme Court के अंदर, नून लीग वालों ने ठोका था इन्हीं जजेस को, तब ये चुप रहे। खुद कहते रहे साहब बीस तीस हजार बलोच गायब हैं, इतने सिंधी गायब हैं, इतने मुहाजिर गायब हैं, जरा उनको पेश करिए। वो जो ऑर्डर हैं इन्होंने हजारों की तादाद में Aaj Tak निकाले हैं। Pakistan Army ने पता क्या करा उन ऑर्डर्स का वैभव? जब खाना खा लेते हैं ना उसके बाद हाथ पोंछते हैं जजेस के ऑर्डर से और डस्टबिन में फेंक देते हैं। ये औकात है पाकिस्तानी जजेस की, this is their true value. अगर इनमें हिम्मत है तो पाकिस्तानी जनरल को खड़ा करो कटघरे में। भाई चार चार बार मिलिट्री रूल हुआ है, चार चार बार, क्यों नहीं खड़ा करा? खड़ा करो ना उसको सामने।
मुशर्रफ को ले आए।
मुशर्रफ को उनका बाप नहीं ला सकता। इनके Supreme Court ऑर्डर पास कर ले, मुशर्रफ को ले आओ, मुशर्रफ नहीं आएगा। मुशर्रफ भाई आर्मी चीफ है पाकिस्तान का, it's not a small thing. Pakistan में you can murder a democratically elected prime minister and nobody will say anything to you. आप एक कर्नल साहब को उंगली उठा के देख लो, पाकिस्तान में आग लग जाएगी पूरी मुल्क में। ये तो वो तो जनरल है, आप एक छोटे मोटे कर्नल को हाथ लगा के दिखा दो। हाँ, कर्नल को सजा देगी फौज देगी, फिर अपने बंदे को खुद सजा देगी। अब वो ब्रिगेडियर या जनरल्स को सजाए मौत या लाइफ इंप्रिजनमेंट सुनाई है, किसने सुनाई है?
वो शिया थे because
हाँ, वो शिया भी थे। एक तो ये भी चीज़ है कि शियाज आर इजी टारगेट्स, और दूसरी चीज़ ये भी है कि ठीक है फौज ने फौजी को सुनाई, वहां पे कहानी उन्होंने खत्म करी,
जो जनरल थे वो सुन्नी थे तो उनको जेल हो गई। ब्रिगेडियर शिया था उसको फांसी हो गई।
बस यही फर्क है। जनरल साहब सुन्नी तो जनरल साहब जेल में, और ब्रिगेडियर साहब शिया तो out. This is Pakistan for you. तो जो भी जज वज है मैं तो उनको सीरियसली नहीं लेता, इनमें इतनी हिम्मत नहीं है कि फौज के खिलाफ कुछ बोल दें। वैभव, मैं आपको बात बताऊं, पाकिस्तान में ऐसा हो चुका है जब मुशर्रफ टेक ओवर कर रहा था, ये पाकिस्तान रेडियो के साथ हो चुका है, और यही एक जज के साथ भी किसी भी दिन कर सकते हैं। एक यंग कैप्टन जाएगा, एक यंग कैप्टन जाएगा एक प्लेटून लेके तीस लोगों की, जज के घर में जाएंगे और जज को बोलेंगे ये लोग कि जज साहब औकात में रहिएगा वरना कल आपका और आपका पूरा खानदान गायब हो जाएगा, और जज चुप रहेगा। क्यों? पाकिस्तानी आदमी गुंडा, it's a mafia, Pakistani army is a mafia. तो ये जजेस जितनी भी बड़के मारते हैं, ये लोग क्या करते हैं कि अपने आप को आर्मी के सामने प्रोजेक्ट करने के लिए, you know, आप आर्मी के सामने अपने आप को देशभक्त और बड़ा पेट्रियाटिक दिखाना चाहते हैं, तो आप एंटी इंडिया कोई कमेंट पास कर दीजिए तो आपकी फौज आपसे खुश हो जाएगी। फिर जैसे किसी कुत्ते के सर पे हम लोग हाथ फेर देते हैं ना, फिर कुत्ता दुम हिलाता है। That is the relationship that they have with the army. ये कुत्ता है, वो मालिक है, दैट्स इट. और वैभव, एंड में मैं यही कहूंगा आखिरी में कि जब तक पाकिस्तानी फौज, जो इन्होंने वादा करा था 370 35 ए के हटने के बाद कि हम भारत पर अटैक करेंगे और Kashmir में चढ़ दौड़ेंगे, जब तक ये Kashmir में नहीं चढ़ दौड़ते तब तक मैं अलग अलग ब्यूटी के आइटम इनको भेजता रहूंगा, जब तक इंशाल्लाह इनका पूरा मेकअप का किट मैं तब तक इनको भेजता रहूंगा जब तक इनका पूरा ब्यूटी किट इनका कंप्लीट ना हो। क्योंकि देखिए, अगर आप काम नहीं करते कम से कम सुंदर ही दिख जाओ, खूबसूरत ही दिख जाओ, तुम काम तो करने वाले हो नहीं, तो at least look good while you doing it, no point in looking bad and being incompetent. तो ये मेरे लिए इनका पैगाम है। जय हिंद।